Hi everyone, today I will describe you the brief and interesting history about anesthesia. Do you know before 19th century how surgeries was done? क्या आप लोग जानते हैं कि 1844 से 1846 से पहले surgeries किस तरह की जाती थी? Before 1846 there was no way for anesthesia. So procedures was very painful, dirty and bloody. Surgeons were placed on their speed, not on their skills. 46 से पहले जितनी भी surgeries हुआ करती थी वो बहुत ज़्यादा ब्लडी, डर्टी और उसके अंदर बहुत ज़्यादा दर्द होता था। उसकी वजह ये थी कि वहाँ पर उस वक़्त anesthesia उस वक़्त ईजाद नहीं हुआ था, डिस्कवर नहीं हुआ था। सर्जन्स की तारीफ़ की जाती थी उनकी स्पीड के ऊपर, ना कि उनकी किसी स्किल के ऊपर। सर्जन की, वो सर्जन जिसकी surgery को कामयाब माना जाता था जिसकी स्पीड ज़्यादा होती थी। पेशेंट कराते रहते थे, पेशेंट चिल्लाते रहते थे और surgery कर दी जाती थी, टांगे काट दी जाती थी। उससे पहले पेशेंट को बांध देते थे एक कुर्सी के साथ, एक टेबल के साथ, फिर उसकी surgery के लिए उसकी टांग को काटना होता था, एम्पुटेशन के लिए या माइनर surgeries की जाती थी तो उसकी टांगों को काट दिया जाता था। पेशेंट चिल्लाता रहता था, खून बहता रहता था, पेशेंट जो था वो अक्सर एक्सपायर हो जाता था। उससे पहले एंशिएंट चाइनीज़ सिविलाइजेशन जो थे, चाइनीज़ लोग थे, उन्होंने कुछ तरीके ईजाद किए थे। उन्होंने अल्कोहल के साथ कुछ केमिकल को मिक्स करके एनेस्थेटिक एजेंट्स बनाए थे और वो यूज़ करते थे। और उससे पहले बरसग़ीर में जो इंडियन सिविलाइजेशंस थे, एंशिएंट इंडियंस लोग थे, वो लोग भी ओपियम और इस तरह की चीज़ों को anesthesia के लिए इस्तेमाल करते थे। लेकिन फ़र्स्ट टाइम जब surgery, first time anesthesia किस तरह डिस्कवर हुआ, in 1844 doctor Horace Wells, who was a dentist, he was attending a party in 1844. The party name is Laughing Gas Nitrous Oxide Party. 1844 के अंदर डॉक्टर Horace Wells जो कि एक dentist थे, वो उनको फादर ऑफ anesthesiology भी कहा जाता है। He was also father of anesthesiology doctor Horace Wells. He was a dentist. Doctor Horace Wells वो पार्टी में मौजूद थे 1844 के अंदर, नाइट्रस ऑक्साइड पार्टी हो रही थी। वहाँ पर उन्होंने देखा कि एक औरत है, वो डांस कर रही है और उसका डांस करते करते उसकी लेग जो है वो एक टेबल के साथ टकराती है और वो इंजर हो जाती है और उसको डांस करती रहती है, उसको दर्द का एहसास नहीं होता। पार्टी का नाम लाफिंग गैस पार्टी था, नाइट्रस ऑक्साइड पार्टी था। तो उससे उन्होंने देखा कि इसके अंदर कोई अच्छी ऐसी प्रॉपर्टीज़ हैं जिससे इस वुमन का पेन कम हो गया। तो फर्स्ट टाइम उन्होंने वो टूथ एक्सट्रैक्ट कर रहे थे, दांत निकालते हुए उन्होंने, चूँकि dentist थे, उन्होंने वो यूज़ किया तो वो उनके ऊपर कारामद साबित हुआ।
साथ ही मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि नॉर्थ अमेरिका के अंदर एक बड़ा हॉस्पिटल था जहाँ पर सर्जरीज़ की जाती थी। हफ्ते के अंदर चार या पांच सर्जरीज़ वहाँ पर हो जाती थी, एवरेज सर्जरीज़, लेकिन anesthesia के बगैर होती थी। तो फर्स्ट टाइम इन्होंने जब डॉक्टर Horace Wells ने वहाँ पर सर्जन्स के साथ, फिजिशियंस के साथ ये, अ, उन्होंने नाइट्रस ऑक्साइड को जब उन्होंने पेशेंट के ऊपर anesthesia के लिए यूज़ किया, तो चूंकि नाइट्रस ऑक्साइड एक एनाल्जेसिक है स्ट्रॉन्ग, लेकिन एनेस्थेटिक नहीं है, तो इस वजह से वो जो surgery फेल हो गई, पेशेंट जो है वो किरा-, चिल्लाता रहा, रोता रहा, कराहता रहा, तो surgery जो है वो फेल हो गई। तो डॉक्टर को, डॉक्टर Horace Wells को बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी हुई। And another dentist doctor William Morton came in 1845. He discovered ether. First time उन्होंने डॉक्टर William Morton ने, अ, उसी हॉस्पिटल में, एमजीएच में, वहाँ पर नॉर्थ अमेरिका के अंदर उन्होंने surgery कर रहे थे। एक यंग, अ, लड़का था, उसकी surgery थी, नेक का ट्यूमर रिमूव कर रहे थे, तो उन्होंने वहाँ पर ether का इस्तेमाल किया, जिससे जो पेशेंट को एनेस्थेटाइज किया गया और वो कामयाब surgery हुई। Doctor William Morton was also the father of anesthesiology. He was also a dentist. Doctor John Snow in 1853 he discovered chloroform. एक औरत की surgery हो रही थी, उसके अंदर उन्होंने क्लोरोफॉर्म का यूज़ किया, तो उससे उस औरत की, अ, उस औरत की surgery जो वो कामयाब हुई। उसका आठवें बेबी की surgery थी, सी सेक्शन था, तो डॉक्टर John Snow ने उस वक्त वहाँ पर क्लोरोफॉर्म का इस्तेमाल किया। Then उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता स्लोली स्लोली ग्रेजुअली एनेस्थेटाइ-, एनेस्थेटिक एजेंट्स जो थे वो डिस्कवर होते गए और anesthesia के अंदर बहुत ज़्यादा जो है वो डेवलपमेंट होती गई। तो after two thousand, after two thousand anesthesia machine जो थी वो डेवलप हो चुकी थी और उसके बाद फर्स्ट टाइम जो था 2000 के बाद गैसेस को डिलीवर किया गया anesthesia machine के ज़रिए। ये थी हमारी आज की anesthesia की हिस्ट्री। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम देखेंगे इंट्रोडक्शन टू anesthesia, इन anesthesia क्या है, anesthesia की डेफिनेशन क्या है, ये हम आगे नेक्स्ट लेक्चर्स के अंदर देखेंगे। तो kindly subscribe my channel and like and share to others.